जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो हम पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर लेकर आए हैं आपके लिए, जिसका जो प्रैक्टिस सेट है, जो है आठवां प्रैक्टिस सेट है आपके लिए। सात प्रैक्टिस सेट जो इसी तरह से हमने अपलोड कर दी है, वो भी प्लेलिस्ट बनी है पर्यावरण के नाम से। इसमें सत्तर, लगभग सत्तर वीडियो आपको मिल जाएंगे पर्यावरण से संबंधित, और वो भी विस्तृत अध्ययन में और टॉपिक बाय टॉपिक। तो वहाँ वह भी वीडियो आप देखना ना भूलें, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण यह वीडियो है पर्यावरण से संबंधित। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और बेल आइकन को नहीं दबाया है अगर अभी तक आपने तो बेल आइकन को दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जो है नोटिफिकेशन आपके यहाँ पहुँचे। और पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में जो है आपको सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रैक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो वीडियो अपलोड करते हैं उसकी पीडीएफ फाइल वहाँ पर अपलोड कर देते हैं। और बहुत सारा स्टडी मटेरियल आपको सभी विषयों से संबंधित वहाँ पर मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप में। और बहुत सारे लोग उन्होंने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन किया है, तो आप भी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना ना भूलें। तो चलिए, यह आप अपना आठवां सेट है प्रैक्टिस सेट पर्यावरण का, तो स्टार्ट करते हैं। आज का जो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है वह कुछ इस प्रकार है कि उत्खात भूमि स्थलाकृति की विशेषता है। अगर आपसे आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर बताते जाएं। चंबल घाटी, तटीय क्षेत्र, सुंदरबन डेल्टा या कच्छ की खाड़ी। तो आपका आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर एक का? तो इसका जो सही आंसर है वह है चंबल घाटी, यानी कि विकल्प नंबर ए आपका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है। तो इसमें नहीं बताना है, चार विकल्प आपके सामने हैं कि इनमें से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर दो का जो सही आंसर होगा वह क्या है? तो वह विकल्प नंबर डी, विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा कि विटामिन ए सूर्य का प्रकाश, विटामिन ए सूर्य का प्रकाश, यह जो जोड़ा है यह सही सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में वसा का संचय कहाँ होता है? तो आपको बताना है कि मानव शरीर में वसा का संचय कहाँ पर होता है। तो कहाँ पर होता है? तो चार विकल्प आपके सामने हैं। क्वेश्चन नंबर तीन का जो सही आंसर होगा वह क्या है? तो वह है विकल्प नंबर डी, विकल्प नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। उपकला ऊतक, उपकला ऊतक जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के ध्रुव पूर्व, भारत के ध्रुव पूर्व पश्चिम छोरों में समय का अंतर कितना है? तो आपको यहाँ पर समय का अंतर बताना है। समय का अंतर कितना है कि भारत के ध्रुव पूर्व और पश्चिम छोरों में समय का अंतर कितना है। तो आपका आंसर क्या होगा? तो आपका आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर चार का? तो इसका है विकल्प नंबर सी, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। विकल्प नंबर सी क्या है कि दो घंटा, दो घंटा जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है जो अपना वह है कि सब्जियां खराब होती हैं क्योंकि उसमें किसकी मात्रा अधिक होती है। तो क्या होगा इसका आंसर कि सब्जियां खराब होती हैं उसमें किसकी मात्रा अधिक होती है? कार्बोहाइड्रेट, जल, विटामिन या एंजाइम। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर क्या बी, विकल्प नंबर आपका सही आंसर हो जाएगा कि सब्जियां खराब होती हैं उसमें किसकी मात्रा अधिक होती है, तो अधिक होती है जल की। विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कपास उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त भूमि है काली मृदा, दोमट मिट्टी या ली मफ या बुलाई या अपवाही मिट्टी। तो क्या होगा इसका आंसर क्वेश्चन नंबर छः? तो क्वेश्चन नंबर छः का जो सही आंसर होगा वह विकल्प नंबर ए काली मृदा आपका सही आंसर हो जाएगा कि कपास उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त भूमि है तो वह भूमि है काली मिट्टी। अगला क्वेश्चन है कि ग्लूकोज एक प्रकार का है, तो आपको बताना है ग्लूकोज एक प्रकार का है तो क्या है। चार विकल्प आपके सामने हैं। क्वेश्चन नंबर जो सात का सही आंसर है कि ग्लूकोज है, तो आपका जो सही आंसर है वह है हेक्सोज शर्करा आपका राइट आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि राइडर कप का कप एक प्रसिद्ध टूर्नामेंट है, बैडमिंटन, गोल्फ, क्रिकेट या टेनिस। राइडर राइडर कप एक प्रसिद्ध टूर्नामेंट है, तो क्वेश्चन नंबर आठ का जो राइट आंसर होगा वह है विकल्प नंबर बी गोल्फ आपका जो है सही आंसर हो जाएगा गोल्फ। अगला क्वेश्चन है कि अन्नामलाई टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो अन्नामलाई टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तेलंगाना, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु या केरल। तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो राइट आंसर होगा वह है क्या विकल्प नंबर सी, विकल्प नंबर सी जो है आपका सही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। अन्नामलाई जो टाइगर रिजर्व है यह कौन से राज्य में बताना था, तो आपका जो आंसर है वह है तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन है कि नारायण कार्तिकेय किस खेल से संबंधित हैं? तो कौन से खेल से संबंधित हैं आपको बताना है। नारायण कार्तिकेय किस खेल से संबंधित हैं? तो आपका जो क्वेश्चन नंबर दस है इसका जो सही आंसर होगा वह है विकल्प नंबर ए, विकल्प नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। फार्मूला वन कार रेस जो है विकल्प नंबर ए वह सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है कि पुष्प रहित पौधे होते हैं, पुष्प रहित पौधे होते हैं। तो क्या होगा इसका आंसर? चार विकल्प हैं आपके सामने, पुष्प रहित पौधे होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर डी। विकल्प नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्रिप्टोगैम्स आपका जो है सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला में अक्ष संघीय मोड़ है? तो अक्ष संघीय मोड़ बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला में अक्ष संघीय मोड़ है। तो क्या होगा इसका सही आंसर? क्वेश्चन नंबर बारह। तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो सही आंसर है वह है हिमालय। हिमालय आपका राइट आंसर हो जाएगा, विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है क्षय रोग किसके कारण होता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्षय रोग किसके कारण होता है? क्वेश्चन नंबर तेरह का जो सही आंसर होगा वह क्या है? वह है विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा, हो जाएगा। माइकोबैक्टीरियम। माइकोबैक्टीरियम जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्षय रोग किसके कारण होता है? तो माइकोबैक्टीरियम। अगला क्वेश्चन है विश्व के महासागरों में किस महासागर का सर्वाधिक चौड़ा महाद्वीपीय शेल्फ है? तो किसका है शेल्फ बताना है, अंटार्कटिक महासागर या अंटार्कटिक महासागर या आर्कटिक महासागर या हिंद महासागर या अटलांटिक महासागर। तो आपका जो सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर चौदह का, तो वह है क्या? क्वेश्चन नंबर चौदह का जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर बी, आर्कटिक महासागर आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गुरु शिखर क्या है? तो आपको बताना है गुरु शिखर क्या है। आंध्र प्रदेश का शिपिंग यार्ड या सिखों के महान गुरु या हिमालय में एक प्रसिद्ध शिखर स्थल या अरावली का उच्चतम शिखर। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इसका जो सही आंसर होगा वह क्या है? तो वह है विकल्प नंबर डी। विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, अरावली का उच्चतम शिखर। विकल्प नंबर डी है जो आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो अगला क्वेश्चन है अपना कि निर्विवादित भारतीय भूभाग में निम्नलिखित में से कौन सा शिखर सबसे ऊंचा है? तो माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, नंदा देवी या जो है नंगा पर्वत। तो क्या होगा इसका सही आंसर? क्वेश्चन नंबर सोलह का जो सही आंसर है वह क्या है? तो वह है कंचनजंगा जो है आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? तो आपको बताना है वन्यजीव पशु विहार राज्य। तो क्या होगा इसका सही आंसर कि निम्न में से कौन सा जोड़ा सही है? तो इसका आंसर क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा, रणथंभौर राजस्थान। विकल्प नंबर सी आपका जो है सही आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि पर्वत, पर्वतों की लगातार श्रृंखला कौन सी है जिसकी उत्पत्ति भारत की समुद्री सीमा के लगभग समानांतर है? तो अरावली, सतपुड़ा या पूर्वी घाट या पश्चिमी घाट। तो क्वेश्चन नंबर 18 का जो सही आंसर होगा वह क्या है? तो वह है पश्चिमी घाट, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गलसुआ एक विषाणु जनित रोग है जो किसके सूजन के लिए जिम्मेदार है? तो आपको बताना है क्या होगा इसका सही आंसर कि गलसुआ एक जीवाणु जनित रोग है जो किसके सूजन के लिए जिम्मेदार है? तो आपका जो आंसर है क्वेश्चन नंबर 19 का वह है विकल्प नंबर ए, उपकर्ण ग्रंथि। उपकर्ण ग्रंथि आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब एशियाई शेर हैं, अब एशियाई शेर हैं गंभीर खतरे में, खतरे में, संकट में, जंगल में, दुर्लभ, विलुप्त या असुरक्षित। तो क्वेश्चन नंबर 20 इसका जो सही आंसर होगा वह है विकल्प नंबर बी, खतरे में और संकट में, यानी कि विकल्प नंबर जो बी है वह आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कब पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कब पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था? तो कब मनाया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वह है उन्नीस सौ, क्या होगा इसका सही आंसर? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर विकल्प नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 कि निम्नलिखित में से कौन सी रेखा भारत के लगभग आधे हिस्से से होकर गुजरती है? मकर, कर्क, भूमध्य रेखा या ध्रुव। तो क्वेश्चन नंबर 22 का जो सही आंसर होगा वह है कर्क। जो कर्क रेखा है यह निम्नलिखित में से कौन सी रेखा है जो भारत के लगभग आधे हिस्से से होकर गुजरती है? तो भारत के आधे हिस्से से होकर जो गुजरती है वह है कर्क रेखा। कर्क रेखा विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में वर्णित सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता अस्पताल और दवाखानों दवाखाने खालिस्तान सूची का विषय है। तो किसकी सूची का विषय है? संघ, राज्य, वैश्विक या समवर्ती। तो 23 का जो सही आंसर होगा वह है विकल्प नंबर बी, राज्य आपका राइट आंसर हो जाएगा, राज्य सूची का विषय है। अगला क्वेश्चन है, उच्चतम जो अगला क्वेश्चन है कि उच्चतम न्यायालय के सेना सेवानिवृत्त न्यायाधीशों के लिए कहाँ पर वकालत करने की मनाही है? तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका जो सही आंसर है कि क्वेश्चन नंबर चौबीस का वह क्या है? तो वह है विकल्प नंबर बी, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, भारत के किसी भी न्यायालय में। अगला क्वेश्चन है, नगर निगम का मुख्य कौन सा है? प्रधानमंत्री, सरपंच, राज्यपाल या महापौर? नगर निगम, तो नगर निगम का जो प्रमुख है वह कौन है? तो वह है विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, महापौर। महापौर आपका राइट आंसर हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते किस पर भारत हैं? तो किस पर भारत हैं? भारतीय रिजर्व बैंक, भारत की आकस्मिकता निधि या भारत की संचित निधि या वित्त आयोग। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का जो सही आंसर होगा वह है विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी आपका जो है राइट आंसर हो जाएगा, भारत की सर संचित निधि, विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तासी में राज्य विधानसभा का सचिवालय किसके अधीन आता है? तो किसके अधीन आता है? तो इसका जो आंसर होगा वह क्या है? तो क्या है भाई इसका जो सही आंसर? तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का वह है विकल्प नंबर ए, राज्य सरकार। राज्य सरकार आपका राइट आंसर हो जाएगा कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तासी में राज्य विधानसभा का सचिवालय किसके अधीन आता है? तो वह आता है राज्य सरकार। अगला क्वेश्चन है, संघ सूची और समवर्ती सूची के विषय पर कानून बनाने की शक्ति खालिस्तान में है। तो किसको है यह शक्ति, किसको है? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, तो इसका जो सही आंसर है वह है लोकसभा। लोकसभा जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां पर्यावरण शिक्षा के कार्यक्रमों के लिए सहयोगी सहयोग देती हैं? तो क्या होगा इसका सही आंसर? यूनेस्को, यूनिसेफ, विश्व बैंक या यूनेप। तो क्या है इसका सही आंसर? केवल ए, बी और सी, बी, सी और डी, ए, बी और D, A, B, C, D. तो क्या होगा इसका सही आंसर? क्वेश्चन नंबर जो आपका उनतीस है, इसका जो सही आंसर है भाई क्या है? तो इसका जो सही आंसर है भाई विकल्प number D, A B C D, यानी कि चारों। अगला क्वेश्चन है कि निम्न निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पर्यावरण उन्मुखी योजना वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी। राष्ट्रीय हरित क्रांति कोर का हरित का हरित राष्ट्रीय हरित कोर का उद्देश्य देश के प्रत्येक जिले में इको क्लब की स्थापना करना है। या उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? केवल ए, केवल बी, केवल ए बी, दोनों या ना तो ए और ना ही बी।
तो आपका जो राइट आंसर होगा वह है विकल्प नंबर सी, ए और बी दोनों आपका राइट आंसर हो जाएगा। ए और बी दोनों कथन जो हैं आपके सही है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें, और बेल आइकन को दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो को नोटिफिकेशन आपके यहाँ पहुँचे। और पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आपको सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रैक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो वीडियो अपलोड करते हैं उसकी पीडीएफ फाइल वहाँ पर हम उपलब्ध कर देते हैं आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप में। और बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आप बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।